तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं केमिकल सेक्टर की एक बहुत ही शानदार कंपनी के बारे में और क्यों आपको उसमें निवेश करके चलना चाहिए for the long term wealth creation. इस वीडियो में आपको मैं विद रीजंस विद रैशनल बताने वाला हूं, लेकिन उससे पहले अगर हम समझें थोड़ा सा इंडस्ट्री को, यानी कि केमिकल इंडस्ट्री को, तो एज पर जेएम फाइनेंशियल की रिपोर्ट के अनुसार आप देख सकते हैं India's chemical industry will continue on grow path says JM Financial. तो ये जो वैल्यू माइग्रेशन का दोस्तों प्रोसेस है अभी स्टार्ट हुआ है और as per reports, as per survey, as per different analyst ये एक डेकेडल स्टोरी हमको होती हुई देखने को मिल सकती है। क्योंकि देखिए चाइना जो है सबसे बड़ा सप्लायर है दोस्तों, आपको पता है केमिकल स्पेस में अगर हम बात करें तो, लेकिन कोविड के बाद जो यहाँ पर सिचुएशन हुई है, सप्लाई चेन जो डिसरप्ट हुई है, बड़ी-बड़ी ग्लोबल एमएनसीज कंपनी जो है अवॉइड कर रही है चाइना को for further disruption in the supply chain. तो यहाँ पर एक ऑल्टरनेट उभर के सामने आया है, वो है दोस्तों इंडिया। और इंडियन कॉन्टेक्स्ट में आगे आने वाले 5-10 सालों में ये जो स्टोरी है यहाँ से कंटिन्यू ग्रो होने वाली है, ऐसा मेरा मानना है। क्योंकि मैं कई रिपोर्ट्स पढ़ रहा था दोस्तों, उसमें ऐसा यहाँ पर बताया गया कि जो मार्केट शेयर था केमिकल का वो अराउंड, अराउंड मतलब 3% के आसपास था 2015 में, 2020 में ये अराउंड 4% के आसपास हो गया है और अभी 2025 तक का यहाँ पर एक्सपेक्टेशन है कि 6% तक ये मार्केट शेयर होगा। तो आप समझिए कि थोड़ा-थोड़ा मार्केट शेयर अगर इंडिया गेन करेगी तो यहाँ से अगर डबल भी हुआ मार्केट शेयर तो कितनी बड़ी अपॉर्चुनिटी यहाँ पर क्रिएट हो सकती है। और उसी कॉन्टेक्स्ट में यहाँ पर दोस्तों हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही शानदार कंपनी की जो सबसे बड़ी बेनिफिशियरी यहाँ पर हो सकती है। तो कंपनी कौन सी है? तो कंपनी का नाम है दोस्तों Deepak nitrite, one and only. यहाँ पर आप इसको जानते हैं, लेकिन इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ क्यों आपको यहाँ पर निवेश करना है, क्या यहाँ पर जो है ऐसे ट्रिगर्स हैं आने वाले समय में जो यहाँ पर Deepak nitrite को एक बहुत बड़ा multibagger अभी भी बना सकते हैं। हालांकि इसका स्टॉक प्राइस काफी भागा है रिसेंट टाइम में, लेकिन अभी भी ये स्टॉक यहाँ से काफी ऊपर जाने का पोटेंशियल रखता है। तो कंपनी की बात करें तो कंपनी का दोस्तों जो मैनेजमेंट है, सबसे पहले मैनेजमेंट की जो एग्जीक्यूशन कैपेबिलिटीज़ हैं, जो दीपक मेहता जी हैं, उनकी जो यहाँ पर एक्सपर्टीज़ हैं इस सेगमेंट में, इस सेक्टर में, वो बहुत ही ज़बरदस्त है और 50 सालों का एक्सपीरियंस है कंपनी को। Deepak nitrite की हम अगर हम बात करें, लीडिंग इंटरमीडिएट कंपनी है और लीडिंग प्रोड्यूसर है कई सारे प्रोडक्ट्स में। जैसे कि हम बात करें सोडियम नाइट्राइट में, जहाँ पर इनका 70% से ज़्यादा का मार्केट शेयर है सोडियम नाइट्रेट में, ठीक है। और अगर देखें लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है फिनॉल और एसीटोन के, और रिसेंटली दोस्तों ऐसा नहीं है कि बहुत टाइम से फिनॉल में ही उतरे हैं। दीपक फिनोलिक्स का अगर बिजनेस की हम बात करें तो बहुत ही रिसेंट सेगमेंट ये था इनका, लेकिन जैसे ही इन्होंने कदम रखा इस सेगमेंट में 60% यहाँ पर दोस्तों इनका 60% से ज़्यादा का मार्केट शेयर और पहले ही साल में 100% से ज़्यादा 120% के आसपास यूटिलाइजेशन हमको होती हुई देखने को मिली। तो यहाँ पर एक और ज़बरदस्त चीज़ है। और amongst top 3 global players for product in xylidines, cumulidines, oximes, manufacturing facility की बात करें, एक्सपोर्ट्स की बात करें, 30 कंट्रीज से ज़्यादा यहाँ पर एक्सपोर्ट ये कर रहे हैं, 50 साल की लेगेसी है। आईपीए भी प्रोडक्शन ये करते हैं for pharma and sanitiser. IPA मतलब कि आइसोप्रोपाइल अल्कोहल होता है दोस्तों, ये जो सैनिटाइजर में आपको जो अल्कोहल देखने को मिलता है उसको आईपीए बोलते हैं, यानी कि आइसोप्रोपाइल अल्कोहल, जो कि फार्मा में और सैनिटाइजर्स में यहाँ पर यूज होता है। और अपनी कैपेसिटी को यहाँ पर ये लगातार बढ़ा रही है क्योंकि डिमांड यहाँ पर दोस्तों जनरेट हो रही है, जो कि अभी आपको मैं थोड़ी देर में बताऊंगा। बात करें इनके सेगमेंट्स की तो तीन सेगमेंट में ये कंपनी काम करती है जो इनके वर्टिकल्स है, बिजनेस वर्टिकल। पहला है बेसिक केमिकल्स, दूसरा है फाइन एंड स्पेशलिटी, तीसरा है परफॉर्मेंस प्रोडक्ट। तो बेसिक केमिकल से बात करें तो सबसे ज़्यादा इनका रेवेन्यू जनरेट होता है, 46% का रेवेन्यू कंट्रीब्यूशन है इनका बेसिक केमिकल, 38% का फाइन एंड स्पेशलिटी एंड 16% की बात करें तो परफॉर्मेंस प्रोडक्ट्स में। और यहाँ पर दोस्तों देखिए फाइन एंड स्पेशलिटी की बात करें, बेसिक केमिकल्स की बात करें तो यहाँ पर तो ये ग्रो कर ही रहे हैं, लेकिन फाइन एंड स्पेशलिटी केमिकल्स में भी जो है मार्जिन एक्सपेंशन के चांसेस यहाँ पर बढ़ते हुए देखने को हमको मिल रहे हैं। उसके पीछे के रीजंस अभी थोड़ी देर में बताता हूँ। बाकी एप्लीकेशन डाइवर्सिटी आप देखें तो डाइज एंड पिगमेंट्स में, एग्रोकेमिकल्स में, pharmaceutical, fuel additives, rubber, paper, detergents, personal care, तो हर मतलब डिफरेंट जो है इंडस्ट्रीज वर्टिकल्स में इनके प्रोडक्ट्स हमको यूज़ होते हुए देखने को मिलते हैं। और डेफिनेटली जो इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन है दोस्तों उसका यहाँ पर बहुत बड़ा बेनिफिशियरी हमको ये होता हुआ देखने को मिल सकता है। तो ये होगी बात, ये होगी सारे दोस्तों इनके सेगमेंट्स की, इंडस्ट्री की और Deepak nitrite के बारे में। लेकिन आगे के क्या प्लान्स है उसके बारे में चर्चा करना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो बेस बिजनेस के बारे में बात करें तो इनका बेस बिजनेस डेफिनेटली ग्रो हो रहा है। यहाँ पर अगर देखें तो इन्होंने जो है अपने आप को लगातार दोस्तों यहाँ पर ग्रो किया है। और साथ ही में, जी हाँ दोस्तों, साथ ही में अगर मैं आपको बताऊं तो यहाँ पर इन्होंने एक मल्टी ईयर एग्रीमेंट भी साइन किया है with one of the global leading customer in agrochemical industry for existing products. तो यहाँ पर कंपनी अभी रिसेंटली एक मल्टी ईयर एग्रीमेंट में, वो रिसेंट दोस्तों बहुत ही रिसेंट है, पिछले रिसेंट क्वार्टर में ही इस यहाँ पर ये जो एग्रीमेंट इन्होंने साइन किया और इसकी वजह से यहाँ पर एज पर रिपोर्ट्स बताया जा रहा है कि इनके मार्जिन एक्सपेंशन हो सकते हैं, जो फाइन स्पेशलिटी वाला जो बिजनेस है इनका उसमें मार्जिन एक्सपेंशन हो सकते हैं। तो डेफिनेटली एक री रेटिंग के चांस हमको यहाँ पर बढ़ते हुए देखने को मिल सकते हैं फाइन स्पेशलिटी केमिकल में। हालांकि इसकी जो वैल्यूएशन दोस्तों अभी भी काफ़ी अट्रैक्टिव नजर आती है, उसके पीछे रीजन है फिनॉल। इनका जो मेजरली जो फिनॉल का जो आप देख फिनॉल का जो कंजम्पशन है, जो यूसेज है वो बहुत ज़्यादा है, तो अभी भी इसको एक एज ए कमोडिटी बिजनेस की तरह कंसिडर किया जाता है। इसीलिए आप देखेंगे तो इनको जो स्पेशलिटी केमिकल की कंपनीज हैं उनसे थोड़ा लोअर वैल्यूएशन मिलता है, क्योंकि फिनॉल को एज ए कमोडिटी यहाँ पर देखा जाता है। जो परफॉर्मेंस प्रोडक्ट हैं डेस्डा वगैरह, उसको एज ए कमोडिटी देखा जाता है, क्योंकि यहाँ पर मार्जिन थोड़ा सा फ्लक्चुएट होते हमको होते हुए हमको देखने को मिलते हैं। लेकिन आने वाले समय में जिस प्रकार से इन्होंने ये एग्रीमेंट साइन किए हैं फाइन एंड स्पेशलिटी केमिकल्स में इनके मार्जिन एक्सपेंशन होते हुए हमको नजर आएंगे। और और डेफिनेटली फिनॉल और एसीटोन के ये दोस्तों डेरिवेटिव्स में उतर रहे हैं, मतलब कि जो जो डाउन स्ट्रीम डेरिवेटिव्स होते हैं फिनॉल और एसीटेन एसीटोन के कुछ न्यू सॉल्वेंट्स हैं, उसमें इन्होंने रिसेंट केपेक्स किया है। तो अगेन दोस्तों ये जो कंपनी है यहाँ से ग्रो होती हुई हमको नजर आएगी। अब यहाँ पर दीपक फिनोलिक्स की बात करें तो जैसे मैंने बोला अपनी आईपीए कैपेसिटी को ये बढ़ा रहे हैं, जो कि हमको Q three F I twenty two से यहाँ पर कमेंस होती हुई देखने को मिलेगी। अब केपेक्स की बात करें, केपेक्स आप देख सकते हैं दोस्तों ग्रीन फील्ड केपेक्स इन्होंने जो है किया है फाइन स्पेशलिटी प्रोडक्ट्स में। तो जैसा मैं आपको बोल रहा हूँ, अगर फाइन स्पेशलिटी में इनके जो एग्रीमेंट हुआ है साइन, उसकी वजह से मार्जिन एक्सपेंशन होते हैं और ग्रीन फील्ड जो केपेक्स कर रहे हैं, जो कमीशन होगा अगले आने वाले एक से डेढ़ साल के बीच हमको, तो यहाँ पर जो Q three F I twenty two तक हो जाएगा I guess, तो उससे भी अगेन यहाँ पर मार्जिन एक्सपेंशन होता हुआ हमको देखने को मिलेगा। और जो एसेट टर्नओवर यहाँ पर बताया जा रहा है वो one point five to two X है, मतलब उस पर इतना एसेट यहाँ पर टर्नओवर होगा, मतलब उस पर आप समझ सकते हैं कि इतनी रेवेन्यू ये जनरेट कर पाएंगे अराउंड टू एक्स के आसपास। तो यहाँ पर जो बताया जा रहा है रेवेन्यू करीब करीब दो हज़ार करोड़ का दोस्तों यहाँ पर जो है रेवेन्यू यहाँ से जनरेट करते हुए नजर आ सकते हैं। साथ ही में अगर देखें तो करीब बारह सौ करोड़ से तेरह सौ करोड़ का केपेक्स ये आगे आने वाले एक से दो साल में इनका है, तो बहुत बड़ा केपेक्स यहाँ पर ये करने वाले हैं, जिसमें से सात सौ करोड़ तो इनका बेसिकली जैसे मैंने अभी आपको बोला फिनॉल और एसीटोन के जो डाउन स्ट्रीम डेरिवेटिव्स हैं उनको यहाँ पर ये क्रिएट करने वाले हैं, जो कि एग्रोकेमिकल और फार्मा सेक्टर में यूज़ आएंगे। अभी जो इनके एग्जिस्टिंग जो इनकी प्लेटफॉर्म्स है जैसे कि नाइट्रेशन है, डायोटाइजेशन है, उस पर ये काम कर रहे हैं। लेकिन दोस्तों इन्होंने फ्लोरिनेशन और फोटोक्लोरिनेशन के प्लेटफॉर्म भी क्रिएट कर लिए हैं। इस प्रोसेस के थ्रू, इस प्लेटफॉर्म के थ्रू ये फार्मा और एग्रोकेमिकल सेक्टर को केटर करने वाले हैं, जो कि थोड़ा सा हाई मार्जिन बिजनेस है। तो अगेन यहाँ से भी हमको कुछ ना कुछ पॉजिटिव आता हुआ देखने को मिल सकता है। और यहाँ पर डिमांड भी काफ़ी अच्छी है, जैसे कि मैनेजमेंट ने अपनी कमेंट्री में बताया है, हेल्दी डिमांड यहाँ पर एक्सपेक्टेड है डोमेस्टिक में भी और एक्सपोर्ट मार्केट में भी। तो कंपनी यहाँ पर दोस्तों एम कर रही है to become the world leading supplier in this products. तो ये सारी चीज़ें तो बहुत पॉजिटिव है Deepak nitrite की। और ये जो करेक्शन आई थी इसमें मैंने आपको बोला था कंटिन्यू, यहाँ पर आप देख सकते हैं ये जो एरिया यहाँ पर जो आप देख रहे हैं एक बाइंग जोन था यहाँ पर, और यहाँ पर हमने वीडियो भी बनाया था कई बार Deepak nitrite को आप बाय करके चलिए। ये जो करेक्शन है डेफिनेटली जो एंटी डंपिंग ड्यूटी रिवोक हुई थी फिनॉल पे, उसकी वजह से थोड़ा सा करेक्शन था। साथ ही में जो इनके रॉ मटेरियल का जो इन्फ्लेशन था उसकी वजह से प्रेशर था, तो ये करेक्शन थी, एक मौका था, क्योंकि देखिए रॉ मटेरियल इन्फ्लेशन और ये चीज़ें चलती रहेगी, लेकिन हमको बिजनेस देखना है, एक्सपेंशन प्लान्स देखने हैं, मैनेजमेंट का जो एग्जीक्यूशन कैपेबिलिटीज़ है वो देखनी है। और एज पर मैनेजमेंट की कमेंट्री जो इनकी अर्निंग कॉल कॉन कॉन कॉल में सुन रहा था, उसमें इन्होंने बोला है कि आगे आने वाले तीन से चार सालों में हो सकता है करीब तीन हज़ार से चार हज़ार करोड़ का ये केपेक्स भी कर पाएँ, क्योंकि इनकी जो बैलेंस शीट है वो बहुत ही मजबूत है और डिमांड भी काफ़ी तगड़ी है। तो अगेन पिछले साल भी इन्होंने काफ़ी अच्छा केपेक्स किया था, इस साल भी इन्होंने करीब ग्यारह सौ बारह सौ करोड़ का केपेक्स अनाउंस कर दिया है, आगे आने वाले सालों में भी केपेक्स अनाउंस करेंगे। तो Deepak nitrite एक स्ट्रक्चरल स्टोरी मेरे को देखने को मिलती है इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन की, और सबसे बड़ा प्लेयर है, कई लीडिंग प्रोड्यूसर है इन डिफरेंट प्रोडक्ट्स। तो ये दोस्तों एक अपॉर्चुनिटी है, इसको आप हर डिप में बाय कीजिए, आप इसको करंट मार्केट में भी अभी भी बाय कर सकते हैं। मुझे लगता है एक लॉन्ग टर्म का आपका नजरिया होना चाहिए। Deepak nitrite यहाँ पर जो इंडस्ट्री ग्रोथ है उसको यहाँ पर केटर करता हुआ नजर आएगा, उसका एक डायरेक्ट बेनिफिशियरी यहाँ पर Deepak nitrite नजर आता है। और ऐसे ही दोस्तों और भी stocks हैं केमिकल स्पेस में, स्पेशलिटी केमिकल स्पेस में, जो आपके लिए मैं लाता रहूंगा। तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और इस वीडियो को तो शेयर भी कीजिए अगर हो सके तो दूसरे तक भी इन्फॉर्मेशन पहुंचे कि क्यों आपको Deepak nitrite में निवेश करना चाहिए। सिर्फ यहाँ पर ये मतलब नहीं है कि आपने स्टॉक का आर ओ सी आर ओ ई देख लिया, कंपनी की प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट देख लिया, सिर्फ इससे नहीं होता। हमको ये भी पता होना चाहिए कि किस तरह के प्रोडक्ट्स में काम कर रहे हैं, क्या यहाँ पर जो है एक्सपेंशन प्लान्स हैं, किस तरह के यहाँ पर मैनेजमेंट की गाइडेंस है, क्या यहाँ पर मार्जिन एक्सपेंशन के ट्रिगर्स हो सकते हैं, ये सब चीज़ें जानना ज़रूरी है। तभी दोस्तों एक अपॉर्चुनिटी होती है गिरावट में बाय करने की। लेकिन अगर आप इस भरोसे अगर गिरावट में बाय करेंगे तो थोड़ा आपको वहाँ पर डाउट रहेगा कि यार क्यों गिर रहा है, कंपनी के प्लान्स क्या हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं जो आपको हमेशा मैं बताता रहता हूँ। तो I hope ये वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.